So hello guys, welcome back my video. तो दोस्तों, इस तरह की वीडियो एडिट करने के लिए सिंपली आपको Alight Motion एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ये Alight Motion ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको aspect ratio nine is to sixty और बैकग्राउंड आपको वाइट रख लेना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ से क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से यहाँ से प्लस के आइकन पे एक बार टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ से मीडिया वाला ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे टैप कर लेना है। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से उस फोटो को सिलेक्ट कर लेना है जो आप वीडियो में यूज करना चाहते हैं। सिंपली इसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ से मूव एंड ट्रांसफॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इसको ऊपर ले जाके एडजस्ट कर लेना अपने हिसाब से। उसके बाद आपको यहाँ से थर्ड नंबर पे जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर टैप कर लेना है। यहाँ पर टैप करने के बाद इसके जूम को थोड़ा अपने हिसाब से कम कर लेना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ से बैक एरो पे क्लिक करना है, बैक आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ से एक बार स्क्रीन पे टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपको फिर से यहाँ से प्लस के आइकन पे टैप कर लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ से फिर से मीडिया वाले ऑप्शन में चले जाना है। आपको यहाँ से ये जो PNG दिख रहा है ब्लैक कलर में, इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो ये PNG आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके आसानी से यूज कर सकते हैं। अदर देन आपको पिक्सल लैब एप्लीकेशन के बारे में पता है तो आप वहाँ पे जाके इस तरह के PNG क्रिएट कर सकते हैं। अगर पिक्सल लैब के बारे में जानना है तो आई बटन पे क्लिक करके आप वीडियो को देख के इस तरह के PNG कैसे क्रिएट कर सकते हैं आप बना सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी देख के इस तरह का PNG बना सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, फिर से यहाँ मूव एंड ट्रांसफॉर्म वाले ऑप्शन पर टैप कर लेना है। टैप करने के बाद इसको भी लिया के नीचे अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। इतना कर लेने के बाद सिंपली आपको यहाँ से फिर से थर्ड नंबर पे जूम वाले ऑप्शन पे आना और इसके भी जूम को थोड़ा कम कर लेना है अपने हिसाब से। उसके बाद सिंपली आपको बैक करो पे क्लिक करना, आप एकदम पीछे आ जाना शुरू में। उसके बाद फिर से स्क्रीन पे एक बार टैप करेंगे। अब आपको अपने वीडियो को क्या करना है, आपको फिर से यहाँ से प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से मीडिया ऑडियो वाले ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ से आपको जो ऑडियो सिलेक्ट करना है सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर मीडिया को मीडिया में चले जाएंगे, अगर किसी वीडियो के बैकग्राउंड म्यूजिक यूज करना है तो यहाँ से आप यूज कर लीजिएगा। तो मैं इस वीडियो में कोई म्यूजिक ऐड नहीं करूँगा, आपको ट्यूटोरियल मिल जाएगा आपको कैसे क्रिएट करना है। उसके बाद आपको वीडियो के शुरू में आ जाना है, आप वीडियो को अपने लेंथ को बढ़ा लेना है, अपना जितना बढ़ाना है। सिंपली वीडियो के लेंथ को आप इंक्रीज़ कर लेना है। तो मैं वीडियो के लेंथ को लगभग दस सेकेंड रख लेता हूँ। इतना कर लेने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, वीडियो को शुरू में आना है और फोटो वाले लेयर पे क्लिक करना है। आपको वीडियो के लास्ट में चले जाना है, यहाँ से इस ऑप्शन को टैप कर लेना, आप वीडियो पूरा फोटो जो वीडियो पे पूरा लग जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से जो फिर से टेक्स्ट वाला PNG है इस पे लेयर पे क्लिक कर लेना है। लेयर पे क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ से इफेक्ट वाले ऑप्शन पे टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ से ऐड इफेक्ट पे टैप कर देना है।
यहाँ क्लिक करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से जो ये जो डिस्टोर्शन वार्प वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ से आपको Wave warp वाला जो इस इफेक्ट दिख रहा है इस पर सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर लेने के बाद सिंपली आपको यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इसको एडजस्ट कर लेना है। आपको क्या करना है, इसको नीचे आना है, स्पेसिंग वाले ऑप्शन को क्या करना है, इसको कम करके आपको चार दशमलव पाँच रख लेना है। सिंपली चार दशमलव पाँच रख लेने के बाद आपको नीचे आना है स्क्रॉल करके, यहाँ से मैग्नीट्यूड वाले ऑप्शन को कम करके आपको दो दशमलव पाँच रख लेना है। इतना कर लेने के बाद सिंपली आपको थोड़ा स्क्रॉल करके आना है। मैग्नीट्यूड वाला ऑप्शन जो दिख रहा है इसको आपको क्या करना है, आपको बढ़ा के पचास परसेंट तक रख लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, एकदम ऊपर आ जाना, फेज वाले ऑप्शन पर टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपको क्या करना है, इस वीडियो के शुरू में आ जाना है और एक यहाँ से जो प्लस का की फ्रेम वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपको क्या करना है, इसको बढ़ा के एक कर लेना है, ठीक है। इसको एक कर लेने के बाद आपको क्या करना है, वीडियो के लास्ट में चले जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से एकदम ज़ीरो कर देना है। तो ज़ीरो कर लेने के बाद सिंपली आप देखेंगे यहाँ से प्ले करके तो आपका कुछ इस तरह का इफेक्ट लग चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको फ़ोटो वाले लेयर पे एक बार टैप कर लेना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ से फिर से इफेक्ट वाले ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको फिर से ऐड इफेक्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से जो थ्री डी वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे टैप कर लेना है। यहाँ पे टैप करने के बाद आपको यहाँ से page curl वाला ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टैप करेंगे। इसको सिलेक्ट कर लेने के बाद सिंपली आप यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, प्रोग्रेस वैसे ही रहने देना, नीचे आना है आपको यहाँ से एंगल वाले ऑप्शन में एंगल को आपको क्या करना है, प्लस के नब्बे डिग्री कर लेना है, नब्बे डिग्री तक आपको कर लेना है प्लस में। तो एकदम एग्जैक्ट नब्बे डिग्री नब्बे डिग्री करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको फिर से शुरू में आना है प्रोग्रेस वाले ऑप्शन पे, ठीक है। उसके बाद आपको आना है वीडियो के शुरू में और इसको आपको प्रोग्रेस को बढ़ा के ले जाना है अपने हिसाब से जितना। अगर आप इस इसकी गोलाई को बढ़ाना चाहते हैं तो सिंपली आपको रेडियस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप बढ़ा सकते हैं इसकी गोलाई को, ठीक है। तो फिर आपको जितना रखना है आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा। तो अब आपको क्या करना है, प्रोग्रेस वाले ऑप्शन को क्या करना है, ठीक है, आपको वीडियो के लास्ट में शुरू में आ जाना है, ठीक है। सॉरी गाइस, वीडियो के शुरू में आ जाना है। वीडियो के शुरू आने में आपको इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है, जितना आपको अच्छा लगे अपने हिसाब से रख लेना, ठीक है। इतना रख लेता हूँ मैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से जो प्लस का आइकन दिख रहा है इस पर एक की लगा देंगे। यहाँ पे की फ्रेम लगाने के बाद आपको वीडियो के लेंथ के हिसाब से चले जाना है। मेरी वीडियो दस सेकंड की है तो मैं आठ सेकंड पे आ गया हूँ। आठ सेकंड पे आने के बाद सिंपली मैं इसको जीरो कर दूँगा, ठीक है, एकदम ज़ीरो कर दूंगा। उसके बाद आप प्ले करके देखेंगे तो कुछ इस तरह का दिख रहा होगा। तो फाइनली वीडियो रेडी हो चुकी है। तो इसको एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से आपको स्क्रीन पे एक बार टैप कर लेना। टैप करने के बाद आपको यहाँ से कोने में जो शेयर वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर टैप कर लेना। सिंपली आपको यहाँ से एक्सपोर्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना, वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।